तो हाँ यार, ये मेरे को तेरह सौ बाईस रुपये ही पड़ा था बेंगलोर से दिल्ली की फ़्लाइट, क्योंकि जो मैं हमारी फ़्लाइट थी दिल्ली से थी वो अबू धाबी की थी और वो हमको पड़ी थी छः हज़ार रुपये पर पर्सन। क्रेडिट कार्ड है जिसकी वजह से मेरे को फ्री फ़्लाइट टिकट्स मिलती है साल की। ये लोगों ने तो मेरा वीज़ा आठ दस दिन में दिया था, तो मेरा एक्सपीरियंस कोई अच्छा नहीं था, लेकिन उस चक्कर में मेरे करीब दो हज़ार रुपये बच गए। उन्होंने मेरे को वीज़ा पहले दिया चार दिन बाद, और चार दिन बाद ना वीज़ा में स्पेलिंग मिस्टेक कर दी। तो देखो यार, दो लोग का डिनर भी हो गया तीन सौ चौंतीस रुपये में। था और उस समय तो मैंने इंडिया से मलेशिया की फ़्लाइट ही ली थी तीन हज़ार में, तो <laughs> उतने में तो डोमेस्टिक भी नहीं आता।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का एक नई वीडियो में। और जैसा कि आप लोग को पता है यार कि अभी दुबई सीरीज़ का सारे वीडियोस मैंने अपलोड किए और काफ़ी प्यार मिला, तो उसके लिए सब सबसे पहले थैंक यू सो मच आप सभी लोग को कि आप लोग मेरे वीडियोस को इतना सारा प्यार दिए। तो यार ये जो वीडियो है ना, ये मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि काफ़ी लोग के ना कमेंट्स आ रहे थे कि कितना खर्चा आ जाता है और किस तरीके से हमको एक ट्रिप प्लान करनी चाहिए। और बेसिकली अगर ये आपकी फ़र्स्ट इंटरनेशनल ट्रिप है या अगर आप दुबई पहली बार जा रहे हो तो आप कैसे दुबई ट्रिप को प्लान कर सकते हो अच्छे से। तो ये जो वीडियो है ना, इसमें मैं आप लोग को बताऊंगा मेरा खुद का एक्सपेंसेस, मेरे पर्सनल एक्सपेंसेस। तो मैं आप लोग को अभी एक्सेल शीट में लेके जाऊंगा जहाँ पे मैंने अपने सारे एक्सपेंसेस नोट डाउन करके रखे हैं और उनको कैटेगरी वाइज डिवाइड करके रखा है। तो आप लोग को ये जो वीडियो है ना, इसमें पूरा प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा कि आपका एस्टिमेटेड खाने में कितना खर्चा हो जाएगा, वहाँ पे रुकने का कितना खर्चा हो जाएगा, वीज़ा का कितना खर्चा होगा। तो वो सारी चीज़ ना मैं इसमें कवर किया हूँ। और इसमें जो भी आपको छोटे मोटे टिप्स होंगे ना, वो भी मैंने दिया है, जैसे कि metro कार्ड वगैरह कहाँ से लेना है और, और भी काफ़ी सारी चीज़ें जो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। तो यार ये वीडियो ना बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशनल होने वाला है। अगर आप जा रहे हो तो आपको ये वीडियो बहुत हेल्प करेगा। मेक श्योर आप वीडियो लास्ट तक देखो, क्योंकि इसमें बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें हैं ना जो लोग गलती कर देते हैं। इवन SIM card के भी मैंने इस वीडियो में आगे बता रखा है। तो मेक श्योर ये वीडियो को आप पूरा देखो। और आपको मैं अपनी भी गलतियाँ बताऊँगा यार, कहाँ पे मैंने गलती की और आप लोग उसको सुधार सकते हो। और, अ, क्योंकि अब मैं दुबई दो बार जा चुका हूँ तो एक ठीक ठाक आइडिया मुझे भी लग चुका है। तो यार चलो बिना किसी देरी के, अ, मेरे स्क्रीन में चलते हैं, जहाँ पे मैं आपको सारे अपने खर्चे बताऊँगा और क्या-क्या गलती मैंने की वो भी मैं आपको बताऊँगा, ताकि आपको एक अच्छा आइडिया लग जाए दुबई जाने से पहले।
तो यार ये आ गए हैं हमारे स्क्रीन में और यहाँ पे आप देख सकते हो ये मेरे सारे एक्सपेंसेस हैं जिसको मैंने अलग-अलग कैटेगरी में डाला है। जैसे कि एक फ़्लाइट की कैटेगरी है, उसके बाद वीज़ा की कैटेगरी है, होटल की कैटेगरी है, इंश्योरेंस की कैटेगरी है, फूड की कैटेगरी है। उसके बाद मैंने skydiving की थी, उसकी मैंने अलग कैटेगरी बना रखी है, क्यों आपको आगे पता चल जाएगा। उसके बाद attractions की एक कैटेगरी है, जो भी वहाँ पे घूमने का है, जो एंट्री फीस होती है, तो वो सब मैंने कैटेगरी बना के रखा है। तो चलो एक बार स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो जैसे कि आप देख सकते हो, सबसे पहले जो मैं रहता हूँ ना, मैं बैंगलोर में रहता हूँ, तो मैंने फ़्लाइट ली थी दिल्ली से, तो मेरी बैंगलोर की दिल्ली की फ़्लाइट को भी मैंने इंक्लूड किया। अब आप सोचोगे कि यहाँ तो तेरह सौ बाईस रुपये लिखा है, तो हाँ यार ये मेरे को तेरह सौ बाईस रुपये ही पड़ा था बैंगलोर से दिल्ली की फ़्लाइट, क्योंकि मेरे पास विस्तारा का क्रेडिट कार्ड है।
दिखाई देते हैं ना भाई। तो यार ये वो क्रेडिट कार्ड है और एक और क्रेडिट कार्ड है जो कि एक्सिस बैंक का है, ये एसबीआई का है। तो मेरे पास दो विस्तारा के क्रेडिट कार्ड है जिसकी वजह से मेरे को फ्री फ़्लाइट टिकट्स मिलती है साल की। दो फ़्लाइट टिकट तो फ्री में मिल जाती है, उसके बाद हर एक लाख पच्चीस हज़ार के ट्रांजेक्शन पे एक और फ़्लाइट टिकट ऐसे मिलती जाती है। तो ठीक है, सबके अपने अपने खर्चे होते हैं। मैं मैं अपना खर्चा बता रहा हूँ, आप क्या पता आप ट्रेन से आओ तो भी आपको इतना ही लगेगा, या आप में से कई लोग के पास भी एक क्रेडिट कार्ड हो, जो भी है, तो ऐसा है। उसके बाद जो हमें हमारी फ़्लाइट थी दिल्ली से थी, वो अबू धाबी की थी और वो हमको पड़ी थी छः हज़ार रुपये पर पर्सन। अब अगेन आप सोचोगे इतनी सस्ती कैसे मिलती है, सस्ती फ़्लाइट मिलती है, बस यही है कि आपको ढूंढने की ज़रूरत। आप एक बार फ़्लाइट सर्च करना आप सीख गए ना तो बहुत ही आसानी होगी। जैसे कि मैंने तो स्काई स्कैनर पे सर्च किया था और मैंने डाल दिया था इंडिया, इंडिया से यूएई। अब वो मेरे को सारी जगह से दिखा रहा था, दिल्ली से दिखा रहा था, बॉम्बे से दिखा रहा था, तो मेरे को दिल्ली से सबसे सस्ती फ़्लाइट पड़ रही थी, तो मैंने दिल्ली से वो फ़्लाइट ली। और बेंगलोर से दिल्ली तो मेरा डोमेस्टिक फ़्लाइट फ्री हो ही गया ऑलमोस्ट, तेरह सौ बाईस रुपये लगा। तो ये है। उसके बाद हम वापस जब रिटर्न टिकट की बात करें तो रिटर्न टिकट ये दो लोग का एक्सपेंस है सारा। रिटर्न टिकट की बात करें तो मेरा भाई चला गया दुबई से दिल्ली और मुझे आना था दुबई से बेंगलोर, तो ये एक फ़्लाइट पड़ी दस हज़ार तीन सौ की, दूसरी फ़्लाइट पड़ी ग्यारह हज़ार तीन सौ की। उसके बाद वीज़ा का हमको लगा ऑलमोस्ट छः हज़ार पर पर्सन। तो वीज़ा तो यार देखो वैसे सेवन थाउजेंड पर पर्सन के हिसाब से मिलता है, पर मैंने किया था ना एटलीस्ट से अप्लाई किया था, तो यार ये तो एक अलग ही वीडियो बन जाएगा। इस पर क्या हुआ ना, इन इन लोग का ऐसा होता है कि ये लोग अगर फोर्टी एट आवर्स या सेवेंटी टू आवर्स इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर नहीं देते ना, तो लोग आपसे एक हज़ार पंद्रह सौ रुपये जो उनकी सर्विस फीस होती है वो नहीं लेते हैं। तो ये लोगों ने तो मेरा वीज़ा आठ दस दिन में दिया था, तो मेरा एक्सपीरियंस कोई अच्छा नहीं था, लेकिन उस चक्कर में मेरे करीब दो हज़ार रुपये बच गए। तो यार यही है। ऊपर से एटलीस्ट का क्या दिक्कत था मालूम है, उन्होंने मेरे को वीज़ा पहले दिया चार दिन बाद, और चार दिन बाद ना वीज़ा में स्पेलिंग मिस्टेक कर दी। तो सर मैंने वापस बताया कि ये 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 गलती है, तो उन्होंने वापस मेरे को वीज़ा डॉक्यूमेंट भेजा, लेकिन उसमें कुछ और गलती कर दी। तो पहले उन्होंने प्लेस ऑफ बर्थ में स्पेलिंग मिस्टेक किया, उसके बाद उन्होंने नेम में स्पेलिंग मिस्टेक किया, तो कुल मिला के मेरे को मेरा वीज़ा आठ दस दिन में आया। भले मेरे दो हज़ार रुपये बचे, लेकिन यार ये बिल्कुल अच्छा एक्सपीरियंस नहीं था मेरा एटलीस्ट के साथ, पर ठीक है, होता रहता है। इसके बारे में तो एक अलग ही पूरी वीडियो बन जाएगी, पर ठीक है छोड़ो। बाय द वे अगर आपको वीज़ा अप्लाई करना है तो आप मेक माई ट्रिप वगैरह से कर सकते हो, क्योंकि इसके पहले जब मैं गया था तो मैंने मेक माई ट्रिप से की थी और उनके साथ मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा था। उसके बाद वीज़ा का ग्यारह हज़ार नौ सौ, उसके बाद होटल का हमने पे किया था चार रात का तेरह हज़ार नौ सौ, तकरीबन चौदह हज़ार रुपये पे किया था। इंश्योरेंस की बात करें तो नौ सौ बत्तीस रुपये दो लोगों के इंश्योरेंस का लगा था। ट्रैवल इंश्योरेंस अगेन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप लेके जाओ, आपको नहीं मालूम कब आप कुछ भी इमरजेंसी आ जाए, आप दूसरे देश में हो, तो नौ सौ रुपये देना बिल्कुल वर्थ इट है, ठीक है। आई होप कभी किसी को यूज़ करने की ज़रूरत पड़ी ना, लेकिन इंश्योरेंस हमेशा लेके चलना चाहिए।
उसके बाद मैं यहाँ इंडिया से ही कुछ स्नैक्स वगैरह लेके गया था। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे होगे, व्लॉग्स वगैरह, तो आप देखोगे कि मैं कुछ इंस्टेंट पोहा वगैरह लेके गया था और प्रोटीन बार वगैरह लेके गया था, तो वो काफ़ी काम आया यार। स्काई डाइविंग के बाद जब आपको बहुत एक अजीब सा लगता है ना, तो उस समय भी वो प्रोटीन बार काम आया। और जब आप कहीं किसी चीज़ के लिए लेट हो तो आप प्रोटीन बार खा के आप कहीं भी जा सकते हो, आपको दो तीन घंटे एनर्जी मिल जाती है बहुत आराम से। तो ये मैंने कुछ लिया था। उसके बाद कुछ कुछ प्रोटीन और ख़राब भी आते तो वो रिफंड हो गया, तो उसको भी मैंने डाल रखा है। उसके बाद स्काई डाइविंग यार, स्काई डाइविंग जो है ना पर पर्सन हमको फिफ्टी थ्री थाउजेंड के आसपास पड़ा। तो स्काई डाइविंग अगेन आपके ऊपर, आपको करना है तो कर सकते हो, नहीं करना है तो नहीं कर सकते हो। तो स्काई डाइविंग का खर्चा है और उसके नीचे कुछ कुछ मेरे फॉरेक्स के चार्जेस कटे, तो मेक श्योर कि आप स्काई डाइविंग बुक कर रहे हो तो आप एक फॉरेक्स कार्ड से करो, तो आपकी आपको ये, ये जो मेरे एडिशनल बाईस सौ के आसपास कटे ना, ये आपके ना कटे। ये तो खैर मैंने जानबूझ के नॉन फॉरेक्स कार्ड से किया क्योंकि मैंने आपको बताया कि मेरे को हर इसमें एक फ्री फ्लाइट टिकट मिल जाती है, तो इसलिए मैंने इससे किया। तो ऑलमोस्ट एक लाख का खर्चा किया तो मेरे को एक फ्री फ्लाइट टिकट और मिल गई थी। तो वो ही है यार, आप हो सके तो फॉरेक्स कार्ड से करना या कोई भी ऐसा कार्ड जो आपको एक अच्छा खासा रिवॉर्ड देता हो जिसमें आप फ़ायदे में रहो। उसके बाद मैं करीब आठ सौ दिरहम जो है मैंने एक्सचेंज करवाए थे वहाँ के करेंसी को, दिरहम को मैंने एक्सचेंज कराए थे, तो वो मुझे पड़ा अठारह हज़ार पाँच सौ बारह। ये मैंने ओरिएंट एक्सचेंज से कराया था जो बेंगलोर में है और भी इंडिया में बहुत सही जगह है। मेरे को यहाँ का प्राइस अच्छा लगता है तो मैंने यहाँ से कराया। आपको अगर कोई और अच्छा प्राइस मिले तो आप वहाँ से भी करा सकते हो, नहीं तो आप ओरिएंट एक्सचेंज एक बार सर्च कर सकते हो। ये अभी तक मेरा सबसे अच्छा एक्सपीरियंस इन्हीं के साथ रहा है, बाकी मैं पाँच छः और एक्सचेंज यूज़ कर चुका हूँ। उसके बाद दिल्ली में मैं गया था तो मैं एक रात वहाँ रुका था, तो मैंने उसका भी एक्सपेंस डाल रखा है। ये, ये सब एक्सपेंस मैंने इसलिए डाले हैं क्योंकि यार ये सब छोटे मोटे एक्सपेंस आपके भी होंगे, चाहे आप एयरपोर्ट जाओ तो एयरपोर्ट जाने की कैब लगेगी, तो ये सब बेसिकली उस ट्रिप के अंदर ही आता है, इसलिए मैंने डाल रखा है। उसके बाद हम गए थे स्काई व्यूज़ ऑब्जर्वेटरी, यार ये भी एक काफ़ी अच्छा जगह था और बत्तीस सौ रुपये ने पे किया था दो लोगों का, तो ये एक चीज़ है। उसके बाद जो है बारह सौ तिरपन रुपये का हमने वहाँ पे वहाँ का क्लोथ ख़रीदा था। तो ये सिर्फ एक ऐसी शॉपिंग वाली चीज़ है जो मैं डाल रहा हूँ, बाकी और भी मैंने शॉपिंग की थी पर वो मेरे टोटल पूरे पर्सनल थे, वो मतलब ऐसे एक्सपेंसेस थे जो मैं इंडिया में होता तो भी करता ही, इसलिए मैंने उसको नहीं डाली। ये बस एक एक्सपेंस मैंने डाला है क्योंकि आप भी वहाँ पे जाओगे तो कुछ सोवीनियर वगैरह लोगे, फ्रिज मैग्नेट लोगे, तो इसलिए मैंने सिर्फ एक एक्सपेंस डाला है ताकि आप भी वहाँ से कुछ लो तो वो इंक्लूडेड हो। उसके बाद म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर, यार इसका हमने पे किया था छः हज़ार एक सौ दस रुपये दो लोगों का, ये भी अच्छा था। अ, मेरे दुबई सीरीज़ के वीडियोज़ में ये सब चीज़ है, अच्छे से मैंने एक्सप्लेन भी किया है और आपको अच्छे से दिखाया है, तो आप चेक कर सकते हो। उसके बाद व्यू एट द पाम तीन हज़ार दो सौ आठ रुपये, ये भी मेरे वीडियो में है। करीम का सब्सक्रिप्शन, यार ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। करीम, करीम जो है ना वहाँ पे आपको अगर कहीं टैक्सी वगैरह बुक करना है तो उसके लिए काम आता है। इवन अगर आपको ऑनलाइन फूड डिलीवरी वगैरह करानी होती है, जैसे इंडिया में अपन स्विगी जोमेटो यूज़ करते हैं ना, वैसे वहाँ करीम चलता है। तो करीम का सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हो, वो सात दिन के लिए फ्री ट्रायल देते हैं। उसमें क्या होता है ना कि आप कभी भी कैब वगैरह बुक करते हो तो आपको कुछ पर्टिकुलर दस परसेंट या पाँच पाँच, दस परसेंट शायद आपको कैशबैक मिल जाता है। तो आप उसको आप अपने नेक्स्ट राइड में यूज़ कर सकते हो, आप उसको फूड ऑर्डर्स में भी कर कर सकते हो। तो हमने तो एक ही बार कैब ली थी, एक बार नहीं दो बार ली थी जब हम skydiving करने गए थे। तो हम शायद इंटरनेट सिटी metro स्टेशन से हमने कैब करी थी स्काई डाइव Dubai तक की। तो हमने वो कैब बुक की थी, करीब तीस दिरहम के आसपास लगा था हमको उसका। उससे हमको कुछ कुछ कैशबैक मिला और उसके बाद आप देख सकते हो ना कि हमने फिर बाद में रात को फूड ऑर्डर किया था। तो हमने आलू पराठा और पनीर पराठा ऑर्डर किया था, जिसकी क्वांटिटी बहुत अच्छी थी और खाना का टेस्ट भी बहुत अच्छा था। वो हमको तीन सौ चौंतीस रुपये पड़ा सिर्फ। तो देखो यार, दो लोग का डिनर भी हो गया तीन सौ चौंतीस रुपये में। उसके अलावा क्वाड बाइकिंग की थी, इसका भी मैंने वीडियो बनाया है। ये सारे attractions हैं, अगर आप चाहो तो कर सकते हो, नहीं चाहो तो नहीं भी कर सकते हो। उसके अलावा फिर मेरे पास कुछ दिरहम बच गए थे, एक सौ नब्बे दिरहम, तो मैंने उसको एक्सचेंज कराया, उसको मैंने माइनस कर दिया है क्योंकि वो बचे हुए थे। और ये जो लास्ट में है, ये मेरे एयरटेल पोस्टपेड का बिल है, जिसमें मैंने इंटरनेशनल रोमिंग डलवाई थी। तो इसमें क्या होता है ना यार, आप लोग क्या करना, पोस्टपेड सिम में कभी भी इंटरनेशनल रोमिंग मत लेना। प्रीपेड में बहुत ही सस्ते सस्ते प्लान्स आते हैं। तो मैं तो आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप प्रीपेड में लेना इंटरनेशनल रोमिंग, आपको हज़ार रुपये से मिल जाएगा। मेरे को तो तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये पड़ गया जी एस टी वगैरह मिला के। तो आप लोग जो है पोस्ट पेड में इंटरनेशनल रोमिंग मत लेना, ये गलती आप लोग मत करना। और जो बाकी के छोटे मोटे खर्चे थे, जैसे कि खाना हो गया, metro हो गया, मोनो रेल का खर्चा हो गया, और भी जो छोटे मोटे खर्चे थे, ये मैंने इस चीज़ से निकाले हैं। ये जो मैंने आठ सौ दिरहम जो मैंने एक्सचेंज करवाए थे, तो ये ही है यार, कुल मिला के हमारा जो खर्चा आप देख सकते हो दो लाख अठारह हज़ार हुआ था। और यहाँ पे जो साइड में, यहाँ पे एक मैंने प्राइवेट चार्ट बना रखा है, जहाँ पे आप देख सकते हो कि टोटल जो attractions का खर्चा था वो हमारा पड़ा ऑलमोस्ट चौबीस हज़ार। flights देखो पैंतीस हज़ार में दो लोगों की फ़्लाइट हो गई रिटर्न टिकट, जिसमें एक डोमेस्टिक फ़्लाइट भी मैं इंक्लूड कर रहा हूँ। उसके बाद खाने का खर्चा एक हज़ार सत्तर, ये मैंने क्रेडिट कार्ड से खर्चा किया इतना, और बाकी का खर्चा जो है, जो मेरे पास कैश था वो किया है। होटल का पंद्रह हज़ार चार रात का, इंश्योरेंस नौ सौ बत्तीस रुपये, लोकल करेंसी जो मैंने एक्सचेंज कराई थी आठ सौ दिरहम, मैंने चौदह हज़ार छः सौ रुपये में एक्सचेंज कराई थी, ये वो है। उसके बाद अदर्स, ये ज़ीरो इसलिए है क्योंकि ये करीम का सब्सक्रिप्शन है, वो फ्री ट्रायल होता है तो आपका करीब बाईस रुपये कटता है, फिर उसको रिफ़ंड भी आ जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये यहाँ पे ये रिफ़ंड आ रखा है, इसलिए ये ज़ीरो हो रखा है। उसके बाद शॉपिंग, अगर आपको कुछ सोवीनियर्स वगैरह लेना हुआ, फ्रिज मैग्नेट वगैरह, ये आपका आराम से आ जाएगा बारह सौ के अंदर। दो तीन सोवीनियर्स आ जाएंगे, फ्रिज मैग्नेट पे आ जाएगा, की चेन भी आ जाएगा, आपको जो लेना है वहाँ से ले सकते हो। SIM card यार ये मेरा खर्चा महंगा हुआ था, पर ये आप लोग आराम से हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ के अंदर ले सकते हो। इवन वहाँ पे आप लोकल सिम भी ले सकते हो। मैं कभी Dubai एयरपोर्ट तो नहीं उतरा हूँ, मैं अबू धाबी एयरपोर्ट गया था और फिर वहाँ से हमको फ्री बस मिली थी Dubai की। तो ये भी है कि अगर आप एतिहाद एयरवेज़ ले रहे हो तो एतिहाद एयरवेज़ Dubai में ऑपरेट नहीं करती, ये अबू धाबी ऑपरेट करती है। तो उसमें आपको ऑप्शन होता है कि अगर आप उनके कस्टमर केयर से बात करोगे ना तो वो आपको एक फ्री बस ऐड कर देंगे आपकी। आधे घंटे बाद आप जब अबू धाबी पहुँचोगे उसके आधे घंटे बाद या एक घंटे बाद की आपकी एक बस बुक कर देंगे, जिसमें आप फ्री में दुबई के सिटी सेंटर तक जा सकते हो। नहीं तो आप डायरेक्टली आप बुक करते समय भी आप डायरेक्टली दिल्ली से अगर आप दुबई लिखोगे तो उसमें आपको मिल जाएगा एक दुबई बस स्टॉप करके एक एयरपोर्ट का ही नाम है। वो एयरपोर्ट नहीं है, बस एक कोड है। तो वो डालोगे तो आपको डायरेक्ट बुकिंग भी कर सकते हो। अगर आपने अबू धाबी तक की बुक की तो आप कस्टमर केयर से बात करके उसको मॉडिफाई भी करवा सकते हो। उसके बाद ये स्काई डाइविंग का खर्चा है एक लाख दस हज़ार रुपये दो लोगों का पड़ा। उसके बाद वीज़ा का खर्चा ग्यारह हज़ार नौ सौ। तो यार कुल मिला के ये जो पड़ा ना, ये दो लाख अट्ठारह हज़ार पाँच सौ रुपये हमको पड़ा दुबई का ट्रिप, पाँच दिन चार रात, जिसमें स्काई डाइविंग इंक्लूडेड है। अब देखो यार, सबसे बड़ी बात ये आती है कि सब लोग को स्काई डाइविंग करनी होती नहीं है। इवन मैं भी जब पहली बार गया था तो मैंने स्काई डाइविंग नहीं की थी। तो अगर मैं इसमें से स्काई डाइविंग ही अगर हटा दूँ ना, तो आप यार दो लोगों का खर्चा देखो, मात्र एक लाख आठ हज़ार रुपये। इसमें भी मैंने करीब करीब आप अट्रैक्शन देखोगे, मैंने बहुत सारे attractions किए हुए हैं। तो यार आप इनमें से आप अट्रैक्शन ही देख लो, मैंने इसमें पांच attractions इंक्लूडेड है, जिसमें स्काई व्यूज़ ऑब्जर्वेटरी इंक्लूडेड है, museum of the future included है, view at the palm included है, डेजर्ट सफारी इंक्लूडेड है और क्वाड बाइकिंग भी इंक्लूडेड है। तो इतनी सारी attractions मिला के भी सिर्फ तिरपन हज़ार का खर्चा आया। तो यार इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात यही आ जाता है कि आप कैसे प्लान कर रहे हो। अगर आपकी प्लानिंग अच्छी है ना तो आप डेफिनेटली बहुत ही सस्ते में कर सकते हो। अगर मैं सारे attractions हटा दूँ, खैर ये कोई सेंस नहीं बनता है, पर अगर मैं स्काई डाइविंग भी हटा दूँ और सारे attractions भी हटा दूँ तो आप खर्चा देखो यार एटी थ्री थाउजेंड, मतलब ऑलमोस्ट चालीस बयालीस हज़ार पर पर्सन। पर डेफिनेटली अगर आप जा रहे हो दुबई तो attractions तो जाओगे, तो इसलिए मैं attractions को वापस ले आता हूँ। तो एक लाख आठ हज़ार लगाएगा इस हमारा दो लोगों का पाँच दिन चार रात, excluding skydiving. Skydiving include करोगे तो ऑब्वियसली पर पर्सन आपका पचास पचपन हज़ार रुपये और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो यार यही थे बस, आपको बेसिकली एक अच्छे से प्लानिंग की एक ज़रूरत है। अगर आप अच्छे से प्लानिंग कर रहे हो तो आपको बहुत ही ईजिली आपको ये हो जाएगा। और यार इसके अलावा मैं बात करूँ कि जो गलती मैंने की थी वो आप ना करो, तो सबसे पहले तो मैंने आपको SIM card का बताया। आप इंडिया से ही आप इंटरनेशनल रोमिंग डलवा सकते हो अपने फ़ोन में, जिसकी वजह से आपको ओटीपी वगैरह आएंगे तो आप इमरजेंसी में भी आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो अगर आप अपने सिम में ही इंटरनेशनल रोमिंग डला रहे हो तो वो प्रीफर्ड है, वो ज़्यादा बेटर ऑप्शन है मेरे हिसाब से। बस यही है कि आप उसको पोस्ट पेड सिम में मत खरीदना, उसमें बहुत ही महंगे प्लान्स आते हैं, आप चाहे एयरटेल हो चाहे जियो हो। तो एक वो चीज़ है। दूसरी बात, क्योंकि हम दो लोग गए थे तो हम रुके थे होटल में। आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे हमको चार रात का लगा था ऑलमोस्ट चौदह हज़ार रुपये। तो अगर आप सोलो जा रहे हो तो आप हॉस्टल में भी रुक सकते हो। तो जब मैं लास्ट टाइम गया था दुबई तो वो मैं गया था अकेले, ठीक है। तो उस समय मैं रुका था हॉस्टल में। तो मैं आपको अपने पिछले ट्रिप का भी दिखा देता हूँ जो करीब मैंने 2023 में की थी, 2023 के अप्रैल और मई के टाइम में की थी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये मेरे खर्चे हैं मेरे पिछले ट्रिप के, जो पिछले साल किया था मैंने अप्रैल मई के महीने में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उस समय मेरे को सिम का लगा था तीन हज़ार रुपये, उस समय मैंने पोस्ट पेड यूज़ किया था, तो ये गलती मत करना। वीज़ा का सात हज़ार रुपये, और हॉस्टल देखो, मैं उस समय भी करीब चार रात ही रुका था, चार रात और पाँच दिन, तो चार हज़ार तीन सौ रुपये में मैंने हॉस्टल बुक कर लिया। और हॉस्टल आपको इससे भी सस्ते में मिल जाएंगे, क्योंकि मैंने जो हॉस्टल बुक किया था वो एकदम बुर्ज खलीफा के पास था। बुर्ज खलीफा metro स्टेशन से मेरे ख्याल से दो metro स्टेशन बाद ही था वो, और काफ़ी डाउनटाउन Dubai में था। हॉस्टल का नाम था हार्टलैंड हॉस्टल, तो आप सर्च कर सकते हो। वो हॉस्टल तो मतलब I would say I would rate it somewhere around seven और एट आउट ऑफ टेन। कोई बहुत ही बढ़िया नहीं था, लेकिन आपको क्या करना, आपको तो दिन भर घूमना है, रात को सोने के लिए आना है, उससे सबसे अच्छा था। और वहाँ पे अच्छी बात ये थी कि आप वहाँ किचन भी था, आप कुक वगैरह भी कर सकते हो खुद से अगर आप कुछ लेके आए हो तो, तो वो वो भी अच्छा था। बस यही है यार, तो ये सारी चीज़ें हैं। और बाकी का आप देख सकते हो, उस सभी मैं स्काई व्यूज़ ऑब्जर्वेटरी गया था। ये बाय the way ये सब एक बंदे का खर्चा है। तो उस समय मेरे को एक्चुअली फ़्लाइट टिकट महंगी पड़ी थी, मैंने डायरेक्ट बैंगलोर से अबू धाबी ली थी और फिर Dubai से डायरेक्ट बैंगलोर ली थी। तो उस समय मैंने फ़्लाइट में ज़्यादा खर्चा किया था। तो वही है यार, पिछले बार भी मेरा सेवेंटी वन थाउजेंड में हो गया था, ठीक है। इस बार जो मैंने बताया आपको फिफ्टी थ्री थाउजेंड, क्योंकि इस बार मेरे को फ़्लाइट बहुत सस्ती मिली और वीज़ा में भी मेरे पर पर्सन हज़ार बारह सौ रुपये बच गए। और भी कुछ कुछ छोटी मोटी चीज़ें थी। और इस बार मैं गया था ऑफ सीज़न में, जुलाई में गया था, तो जुलाई में कम खर्चा होगा। लास्ट जो गया था वो मैं गया था अप्रैल मई के महीने में, तो उस समय थोड़ी सब कुछ थोड़ा बहुत महंगा हो जाता है। तो ये मेरे पिछले बार के खर्चे, आप चाहो तो एक बार इसको पॉज करके रीड कर सकते हो, दोबारा बताना उतना कुछ सेंस बनता नहीं है। तो बस यही है यार, इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर देना, मैं अगर कुछ भी मिस किया हूँ तो वो भी आप कमेंट कर देना, मैं आपको मैं आपको रिप्लाई दे के उसका आंसर ज़रूर दूंगा।
तो यार ये थे सारे खर्चे, ठीक है, इससे आपको काफ़ी हद तक आइडिया लग गया होगा। और बात करूं यार attractions वगैरह की, तो ये सारे जो है ना, आप मेरे वीडियोस में देख सकते हो, मैंने अपने पूरे यूएई के सीरीज़ में, Dubai सीरीज़ में सब कुछ बताया मैंने कहाँ कहाँ से बुक किया है। और ज़रूरी नहीं कि आपको वहीं से करना हो, तो बस यही है कि आप क्लुक में देखो, हेड आउट में देखो, थ्रीलोफिलिया और भी बहुत सारी वेबसाइट्स होती हैं, ये सब ट्रस्टेड वेबसाइट है। बस मेक श्योर कि आप किसी ट्रस्टेड वेबसाइट से अट्रैक्शन बुक करो, बाकी आपको जहाँ पे सस्ता मिले वहाँ से कर सकते हो। और ये सब के रिगार्डिंग अगर आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए या चाहे metro से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यार मेरे वीडियो देख सकते हो। चार पाँच ही वीडियोज़ डाले हैं मैंने, और skydiving के लिए भी एक पूरा डेडिकेटेड वीडियो डाला है मैंने, तो आप उसको चेकआउट कर सकते हो। उसमें मैंने काफ़ी डिटेल में बताया एक एक चीज़ों को, ये ये तो एक समरी था पूरे खर्चों का, तो ऐसा है, तो मेक श्योर कि आप उसको चेक करो। तो यार देखो यही है, ठीक है, घूमने के लिए ना उतना कुछ ज़्यादा पैसा लगता नहीं है, अगर आप एक बार सीख गए ना हो, हो जाता है, बेसिकली हो जाता है। ये भी मैं बोलूँगा, इसमें मैंने चार पांच अट्रैक्शन कवर किए तो इतना खर्चा आ गया। और बाकी तो मैंने मलेशिया की भी ट्रिप की थी करीब चार रात पाँच दिन की, वो मैंने तेईस हज़ार में की थी। <laughs> ठीक है, तो उस समय मैं यूट्यूब में वीडियो बनाता था नहीं, तो अगर आप बोलोगे तो मैं उसके भी खर्चे आपको बता दूंगा कैसे मैंने क्या क्या बुक किया था। और उस समय तो मैंने इंडिया से मलेशिया की फ़्लाइट ही ली थी तीन हज़ार में, तो <laughs> उतने में तो डोमेस्टिक भी नहीं आता है। तो बस आपको एक छोटी मोटी ट्रिक्स आनी चाहिए। बाकी I know इस ट्रिप में मैंने टिकट्स बहुत सस्ती में की, तो यार टिकट बस वही है। आ, मैं मैं सोच रहा हूँ कि आप कैसे आप सस्ते में फ़्लाइट टिकट बुक करो, उसके लिए एक पूरा एक अलग से डेडिकेटेड यूट्यूब वीडियो बनाऊँ, पर उस उसको ना बनाने में थोड़ा टाइम लगेगा मेरे को, और भी मैं मैं खुद सीख रहा हूँ अभी धीरे धीरे।
तो मैं कोशिश करूँगा वो वीडियो बनाऊँ, कभी ना कभी आएगी। उसके लिए यार आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। तो बस वही है, बाकी बहुत ही अच्छी अच्छी सीरीज़ आने वाली है अभी। अभी मैं इस महीने मैं अभी फिर ट्रैवल करूँगा तो उसकी भी वीडियोज़ आएंगी, कहाँ ट्रैवल करूँगा वो आपको बहुत जल्दी पता चल ही जाएगा, ठीक है। तो वही है यार। बाकी इस ट्रिप की बात करूँ तो attractions मैंने आपको चार पांच attractions किए बताए, आपकी मर्ज़ी आप उनको इंक्लूड करो एक्सक्लूड करो, उस हिसाब से आप अपना बजट को ऊपर नीचे कर सकते हो, बट इतने में Dubai का ट्रिप किया जा सकता है। तो यार आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, ये वीडियो से आपको हेल्प मिलेगा। और कुछ भी कुछ भी अगर आपको डाउट हो तो नीचे कमेंट कर देना, मैं ऑलमोस्ट कोशिश करता हूँ सारे कमेंट्स का रिप्लाई करने का। तो बस यही है यार, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, वीडियो अच्छा नहीं लगा डिसलाइक करो, और कुछ भी फीडबैक है मेरे लिए या कुछ भी क्वेश्चन है प्लीज़ प्लीज़ कमेंट डाउन, ठीक है। Bye bye.